सबसे पहले डॉक्टर साहब नमस्कार सागत है आपका डॉक्टर साहब से उनने सवालों का सिलसिला शुरू करें उसके पहले आप से आगरह करना चाहूंगी कि अगर आप तक चानल को सब्सक्राइब नहीं किया तो वश्चे कर लें ताप ये आने वाली महत्वपून वीडि है कि सरीर में कहीं कुछ आपका इंफेक्शन वगरह लगा हुआ है या कोई बीमारी है ये इंडिकेट करता है तो इसमें हमें सावधान होना चाहिए कि फफोले जितने दिखाई दे रहें सिर्फ उतने नहीं बलकि उससे आगे भी होते हैं कुछ नॉर्मल फफोले होते हैं जिसमें पानी भरा रहता है लेकिन कुछ ऐसे भी रहते हैं जिसमें बाद में इंफेक्शन वगरह लग जाता है तो फिर वो ज़्यादा समस्या हो जाती है फफोलो में एक सबसे जो लोग कॉमन गलती कर देते हैं कि उसका खुद से फोर देते हैं और ये करते हैं फोर नही चाहिए वो जब तक स्कीन का आउटर लेयर है वो आपको प्रोटेक्ट कर रहा ही ने लेयर को डॉक्टर साब अभी आपने कहा कि लोग फफोलों को फोर देते हैं यह उनकी सबसे बड़ी गलती है तो फफोलों को फोर देना इतना गलत क्यों हो जाता है हानिकारत क्यों साबित हो सकता है समस्या यह होती है कि फोर तो देते हैं लेकिन आप उसके बाद उसके प्रॉपर केर नहीं करते हैं और उस इस्तिती में जब infection लग जाएगा तो वो समस्या जादे बड़ी हो जाएगी एक सवाल में ये भी करना चाहूंगे कि फफोले शरीर में किन किन अंगों में हो सकते हैं फफोले शरीर के किसी भी अंग में हो सकते हैं और इन फफोले में जो सबसे खतरनाक एक बीमारी होती है जिसका नाम है पैंफीगस वो सरीर के किसी भी हिस्से में हो सकता है आपको इवेन आपके मुग के अंदर भी हो सकता है तो वो होता है तो उसमें समस्या बहुत जादा हो जाती है और उसको तुरंद डॉक्टर के उचित सला की जरूरत रहती है अभी जैसा कि सर आपने बताया कि जो फफोले होते हैं वो कई अनिक बीमारियों का संकेत भी हो सकते हैं तो जो फफोले अगर किसी को लगातार हो रहे हैं तो वो किस बीमारी का इशारत समझा जा सकता है देखिए ऐसे बाहर से कह देना कि ये बीमारी होगी इतना असान नहीं है इसमें बहुत सारी चीजों और बहुत सारी बातों का ध्यान रखना पड़ता है कि किस वज़र से हो रहा है क्या कारण हो रहा है शरीर में आपकी जो अंदरुनी ये रक्षा प्रतित तंत्र है वो तो कहीं नहीं कमजूर हो रहा है तो इसमें देखना पड़ता है और उसको प्रॉपर तरीके से इलाज करना पड़ता है अगर किसी को फफफफफ़ले हो जाते हैं तो आप अस अस्थान को साफ रखें हमेशा और उसमें प्रॉपर रूप से मेडिकेशन लें, दवाई लें, लगाएं वहां पे और इस तरह से आप यह चीज़ करके अपना बचाव कर सकते हैं प्राइब भाल